Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की वीडियो में देखने वाले हैं गोरखपुर यूनिवर्सिटी की बात करेंगे और जिसमें हम फर्स्ट और सेकंड paper 3rd year का डाल चुके हैं हिस्ट्री का। अब हम थर्ड पेपर की बात करेंगे और ये 2022 में आने वाले क्वेश्चन है। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे। ये केवल 10 से 11 क्वेश्चन होंगे और इनको जरूर पढ़ के जाना पेपर देने से पहले। मैं आपसे बोल रहा हूँ, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है, ठीक है। और कोई भी दिक्कत आए तो कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मैं आपसे वादा करता हूँ कि यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा, यही पेपर में छपेंगे आपके पेपर में, ठीक है। तो याद रख लेना इस बात को। देखो यहाँ बात करने वाले हैं, ये जो क्वेश्चन दे रखा है, पहला क्वेश्चन पर आप ध्यान से लगा लीजिए। पहला क्वेश्चन है बेटा, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। इन क्वेश्चनों को अपने बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी आपके पास है उस पर टिक लगा लेना और यही क्वेश्चन पढ़ के जाना। ये कह रहा है 1919 का जो, जो था प्लेट सेटलमेंट, तो प्लेट सेटलमेंट के बारे में 1919 का जो सेट-, अ, सेटल-, मतलब कि जो लड़ाई झगड़ा हुआ था 1919 में, तो उसका स-, सेटलमेंट कैसे हुआ था उसके बारे में आपको देख लेना, ठीक है। तो प्लेट सेटलमेंट, अ, सेटलमेंट के बारे में आप याद करेंगे। वही बात की जाए राष्ट्रीय संघ के बारे में, तो राष्ट्रीय संघ के जो उपलब्धियां थी और ठीक है, और उनकी विफलताएं थी, मतलब उपलब्धियों की विफलताएं क्या क्या थी राष्ट्रीय संघ के बारे में, वो आप याद करेंगे। आपके बुक में इस तरीके से क्वेश्चन दिया होगा, आप उसको थोड़ा सा पढ़ लेना अच्छे तरीके से। यदि क्वेश्चन आपका देखो इस तरीके से आता है तो आप बना बना के लिख देना, लेकिन आप छोड़ के नहीं आएंगे, मैं आपसे बोल रहा हूं, ठीक है। यहां बोला गया है सुरक्षा और शांति आंदोलन की तलाश करें। देखो सुरक्षा और शांति आंदोलन की तलाश आप कैसे करेंगे, ठीक है। अब देखो कोई सुरक्षा है और शांति है, इन दोनों देखो सुरक्षा आंदोलन शांति आंदोलन की तलाश करें, मतलब कि तलाश का मतलब है सुरक्षा आंदोलन के बारे में वर्णन करें, ठीक है। वर्णन करने का मतलब कह रहा है, ठीक है। और यहाँ कह रहा है तानाशाही का उदय। देखो तानाशाही था, उनका उदय कैसे हुआ और उनकी जो कह सकते हैं फांसीवाद और न-, कह सकते हैं जो नाजावाद था उनके बारे में आपसे पूछता है कि फ-, जो फांसीवाद था, नाजा, नाजीवाद था, इन दोनों के बारे में आपसे पूछ लेता है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आता है कि जो क्रांति के बाद रूस की जो क्रांति हुई थी, ठीक है, और क्रांति के बाद जो रूस में या रूस की जो क्रांति हुई थी, ठीक है, उसकी आपसे पूछता है कि जो स्टालिन के बारे में पूछता है, लेनिन के बारे में पूछता है, ठीक है, और मुस्तफ़ा के बारे में पूछता है, मुस्तफ़ा जो काम था, तुर्की के अ, उत्थान के बारे में आपसे पूछता है। तो ये रूस के क्रांति के बारे में आपसे पूछता है। उसके बाद में ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि, अ, द्वितीय विश्व युद्ध की प्रणाली उनकी परिस्थितियां क्या थी। तो आपको प्रथम विश्व युद्ध, देखो प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध दोनों को अच्छी तरीके से पढ़ लेना, ठीक है। बाद में जापान का उदय, उदय के बारे में आपसे पूछा है, लेकिन प्रथम विश्व युद्ध पढ़ेंगे, द्वितीय विश्व युद्ध पढ़ेंगे तो, और उसके बाद में आप प्रथम विश्व युद्ध के बाद में जापान का जो उदय हुआ था उसके बाद में भी आप याद करेंगे, ठीक है। और यूएनओ जो होता है, यूएनए का संगठन के बारे में आप याद करेंगे, यूएनओ की संगठन की उपलब्धियां, उनकी समस्याएं क्या क्या आई थी वो याद करेंगे। पूंजीवाद का संकट के बारे में देखेंगे कि पूंजीवाद है उसका संकट किस तरीके से एक्सप्लेन करना है आपको। उसके बाद में आपसे पूछता है कि रूजवेल्ट की नई डोल कैसी थी उसके बारे में आप बात करेंगे। चीन के साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलन कौन कौन से थे, उसमें आपको देखेंगे कि चीन में जो साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलन चलाए गए थे उस उसमें क्या क्या हुआ था, ठीक है। उसके बाद में आता है कि भारत और चीन के बारे में, भारत और चीन, मिस्र और इंडोनेशिया के एक्सप्लेन करने के लिए आपसे पूछता है, इसमें कैसे कैसे आंदोलन चलाए गए थे, उन आंदोलनों के बारे में आपको एक्सप्लेन करना होगा, जो आपके गेस्ट पेपर क्वेश्चन बैंक में मिल जाएंगे। बस इतना क्वेश्चन पढ़ना है जो आपके एग्जाम 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप इन क्वेश्चनों को पढ़ के 85% प्लस लाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching video, bye bye दोस्तों।